दोस्तों, जैसे जैसे सीजीपीएससी प्रीलिम्स पास आते जा रहा है, अब आपको अपने अपने लाइब्रेरीज में इस प्रकार के ग्रुप स्टडी वाले झुंड आपस में घूमते फिरते दिखेंगे। तो दोस्तों, एक ग्रुप स्टडी की क्या बेसिक माया होती है, इसके साथ क्या एडवांटेजेस होते हैं, प्रॉब्लम्स होते हैं और क्या सॉल्यूशंस हैं जो मैं आपको अपने पर्सपेक्टिव से देना चाहता हूँ, चलिए देखते हैं। तो एडवांटेज क्या होता है एक ग्रुप स्टडी का, ये होता है कि हर टॉपिक में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट पता चल जाता है, किसी ने एक कुछ पॉइंट बता दिया, किसी ने दूसरा पॉइंट बता दिया। दूसरा ये है कि फैक्चुअल अगर कोई चीज़ होती है तो रटने में ईजी हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर करंट अफेयर है, फॉर एग्जांपल इंडिया की रैंकिंग हो गई डिफरेंट इंडाइसेस में, फॉर एग्जांपल अगर इकोनॉमिक सर्वे का कोई डेटा है तो आपस में बोलते बोलते वो आपको याद हो जाता है। तीसरा, अगर कोई कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, जिस प्रकार से अगर फिलोसफी हो गई जिसको आप प्योरली अगर बुक से पढ़ेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन अगर आप किसी कोई डिस्कस कर लेता है, कोई सा क्रक्स बता देता है तो वो आपको जल्दी से समझ में आ जाता है। उसके बाद नए ट्रिक पता चल जाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर कह सकते हैं कि राज्योत्सव में दिए गए विभिन्न पुरस्कार, इस प्रकार का कोई टॉपिक है जिसमें बहुत सारे अवार्ड्स हैं, लगभग बाईस चौबीस अवार्ड्स हैं और हर किसको इसको क्या क्या मिला है, कौन से क्षेत्र में मिला है, अगर आपको रटने में दिक्कत हो रहा है तो अगर आप साथ में बैठ जाएंगे तो आपको कुछ ना कुछ ट्रिक मिलता जाएगा रटने का। इसमें से एक ट्रिक जो मैंने यूज़ करी थी वो ये थी कि जब भी हमको हिंदी या फिर छत्तीसगढ़ी के डिफरेंट ऑथर्स को पढ़ना था तो हमने कुछ कुछ करके ट्रिक बना ली थी आपस में ग्रुप में बैठ के, और वो हमको याद हो गई थी। तो जो भी कॉम्प्लेक्स टॉपिक है जिसमें बहुत ज़्यादा रटन क्षमता लगती है, तो किसी प्रकार का कुंजी, किसी प्रकार का स्टोरी, ये सब बना के हम लोग इसको यूजुअली याद कर लेते थे। उसके बाद क्या होता है कि जब आप ग्रुप में पढ़ते हैं तो एक जनरल लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन आपको पता चल जाता है, कौन से क्वेश्चन सबके लिए टफ होते हैं, कौन सा क्वेश्चन सबके लिए ईजी हो जाता है, ये भी क्लियर हो जाता है। इसके बाद जो बेसिक प्रॉब्लम्स होते हैं ग्रुप स्टडी के साथ, जो मैंने पर्सनली देखा है, एक्सपीरियंस किया है, that is कि ये बहुत स्लो होता है। कोई अगर चीज़ आप तीस सेकंड या पैंतालीस सेकंड में कर सकते हो तो वो ग्रुप में करने में पाँच मिनट लग जाता है। दूसरा, आपको सिंक करने में प्रॉब्लम होता है लोगों के साथ, लोगों के साथ समन्वय करने में, तालमेल बैठाने में बहुत काफ़ी दिक्कत होती है। टाइमिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, कोई बोलेगा कि भाई सुबह कर लेते हैं, कोई बोलेगा भाई शाम को कर लेते हैं, कोई बोलेगा नहीं भाई मैं तो सुबह या रात को दो बजे ही करूँगा। तो इस प्रकार से टाइमिंग थोड़ी सी फंस जाता है, किसी को कहीं जाना है, किसी का कोई और क्लासेस है, किसी का कोई शेड्यूल है, तो यूजुअली टाइमिंग जम नहीं पाता है। उसका सिलेबस का भी दिक्कत है, कोई सी जी जी एस कवर कर रहा होगा, कोई एस ए की तैयारी कर रहा होगा, कोई लैंग्वेज रट रहा होगा, कोई इकोनॉमिक सर्वे रट रहा होगा, कोई इंडियन हिस्ट्री रट रहा होगा। तो एक ही सिलेबस का तीन चार लोगों का एक साथ करना भी थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि हर किसी का अलग अलग कंप्लीशन ऑफ सिलेबस के स्टेज में रहता है। उसके बाद ग्रुप में जो यूजुअली होता है, अगर चार लोग हैं तो चारों का पढ़ने का मूड नहीं रहता है, अनटिल अनलेस एग्जाम अगले ही दिन ही है। उनमें से कोई एक ना एक कोई उल जलूल बातें करेगा, आपको बहुत ज़्यादा प्रलोभन देगा कि इधर चलते उधर चलते हैं, लिट्टी चोखा खा लेते हैं, भजिया खा लेते हैं, घूम के आ जाते हैं, दूसरे दोस्तों से मिल के आ जाते हैं, इस प्रकार के प्रलोभन देगा। तो चारों का एक साथ एक ही टेम्परामेंट में रहना मुश्किल होता है। उसके बाद कई शो ऑफ पीपल होते हैं, hate these kind of people, कि ये लोग क्या करते हैं कि ऐसे ऊल जलूल फैक्ट्स रट लेते हैं जो CGPSC में कभी नहीं पूछने वाला है, और ग्रुप के बीच में चार लोग के बीच में चिल्ला चिल्ला के हीरो बनते हैं। इसके कारण बेसिकली क्या होता है कि उनको लगता है कि उनको बहुत चीज़ आता है, उन्होंने बहुत रट लिया है, लेकिन ऐसे फैक्ट्स रटने का क्या मतलब जिसमें जो कभी पूछने नहीं वाला है ना आपको मेंस में काम आने वाला है। लेकिन इसके साथ डिसएडवांटेज ये हो जाता है कि जो बाकी जो तीन लोग होते हैं ना वो काफ़ी अंडर कॉन्फिडेंट फील करते हैं, उनको लगता है कि उनका प्रिपरेशन अच्छे से हो नहीं पाया, बाकी सब लोग तो बहुत ज़्यादा फैट रट लिए हैं। तो इन जो तीन चार लोग जिनको अंडर कॉन्फिडेंट फील हो रहा है, मैं उनको बता दूं कि लाइक इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, at the end of the day काफ़ी जनरल क्वेश्चंस आते हैं प्रीलिम्स में भी मेंस में भी, और ऐसा हार्डली ऐसा कोई फैक्ट होगा जो किसी आदमी ने स्पेसिफिकली रटा होगा और उसको काम आ गए होंगे। ऐसे क्वेश्चन एक डेढ़ हो, दो हो सकते हैं जिसको आप आराम से कंपनसेट कर सकते हो। एंड ऐसे प्रकार के rare of the rare question कभी भी कट ऑफ डिसाइड नहीं करते हैं, तो अंडर कॉन्फिडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। अपना ज्ञान अगर कोई दिखा रहा है तो उसको दिखाने दो। At the end of the day CGPSC सबको टेस्ट कर लेगा कि किसके पास कितना ज्ञान है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली कितना रेलेवेंट ज्ञान है। उसके बाद कई लोग, क्या बोलूँ, मतलब मैं तो निराश हो जाता हूँ युवकों को देख के। ये कई लोग ग्रुप स्टडी में ट्रू लव की खोज में निकल जाते हैं, तो बस उनको एक देखो पुलिस की सायरन भी बज रही है because it's big no no, ठीक है। तो <laughs> ये है कि कई लोग ट्रू लव के उसमें चले जाते हैं, वो ऐसा है कि वो दिन दिन भर ग्रुप स्टडी करते हैं और पूरा जो आदान प्रदान, आदान प्रदान तो छोड़ो, सिर्फ प्रदान करते हैं अपने पूरे कह सकते हैं ज्ञान कोश को अपने से दूसरे पर्सन को, और इसी में लगे रहते हैं। यही तीन चार महीने चलता है। और इसका सक्सेसफुल मॉडल या अनसक्सेसफुल मॉडल में क्या होता है लास्ट स्लाइड में मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब देखो ये है कि group projects in school made me understand why Batman prefers to work alone. मेरे को ये सब जो चीज़ थी ये समझ में आ गई थी, मेरे को समझ में आ गया था कि ग्रुप स्टडी ज़्यादा दिन तक तो नहीं चलेगा। तो कोविड वाले फेज़ को छोड़ के मैंने अपने पूरे प्रिपरेशन के दौरान कुछ ग्रुप स्टडी नहीं करी थी। कोविड वाले सिचुएशन में इसलिए की थी क्योंकि एक एक्स्ट्रा एक्सटर्नल मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो उस टाइम पे मैंने ग्रुप कॉल से, व्हाट्सएप कॉल से कह सकते हैं कि लगभग आधे घंटे, पैंतालीस मिनट या एक घंटे का डिस्कशन हम लोग किया करते थे, क्योंकि हमको पता था कि लॉकडाउन कब ख़त्म होगा पता नहीं। तो उस टाइम मैंने बस ग्रुप स्टडी की थी। इन अभी के सर्कमस्टांसेस में और अभी के सिनेरियो में ग्रुप स्टडी को लेके मेरे जो एडवाइसेस है काफ़ी सिंपल है कि भाई तीस मिनट से ज़्यादा ग्रुप स्टडी मत करो। जब भी ग्रुप स्टडी कर रहे हो अपना अपना टॉपिक्स बांट लो और एक टॉपिक को सिर्फ एक ही आदमी बोले, बाकी लोग सिर्फ मुंडी हिलाना, हाँ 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 बोलना, ठीक है। उसमें अगर कोई दिक्कत होगी, कोई डेटा बता रहा है, आपने कुछ और पढ़ के रखा है, तब आप करेक्ट कर सकते हो, गूगल कर सकते हो, लेकिन चार लोग एक ही चीज़ को मत बोलो। एक आदमी को खड़ा करवा दो, उसको बोलो कि भाई तू बोल, हम लोग सुन रहे हैं, और हाँ मैं हाँ मिलाते जाना, ठीक। उसके बाद स्टडी ऐसा है कि ग्रुप स्टडी सुबह से मत करना, जब सब लोग पढ़ लोगे और ऐसा टाइम जब पे जहाँ पे लोगों का जाने का टाइम स्टार्ट हो गया, फॉर एग्जांपल आप चार लोग हो, ठीक है, मान लो दो लड़के हैं दो लड़कियां हैं, लड़कियां ने डिसाइड कर लिया कि हम साढ़े नौ बजे घर चले जाएंगे और लड़के बारह एक बजे तक बैठते हैं। तो ऐसा कर लेना कि अगर वो साढ़े नौ बजे घर जा रही हैं तो नौ बजे आप लोग एक बार कर लेना, अपना डिनर विनर करके आ जाना, उसके बाद फिर लड़के अपना एक बजे तक खींच लेना और लड़कियां घर चले जाना और सुबह जल्दी आ जाना, ऑफकोर्स अगर आप जल्दी जा रहे हो तो। इस प्रकार से सिर्फ end of the study session में करना। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जिसमें तुम लोग को बहुत मज़ा आने वाला है, मेरे को पता है सब कुछ, वो ये है कि don't find love in group studies, ठीक है। Let parents do it in their group study of रिश्तेदार। भाई हर चीज़ ग्रुप स्टडी में तुम ही ढूंढ लोगे तो तुम्हारे पेरेंट्स अपने रिश्तेदार से ग्रुप स्टडी में मिलेंगे तो क्या बात करेंगे। तो पिछले वाला सेटअप में यूजुअली ये घटना पूरी तरह काल्पनिक है, इसका जीवित या मृत किसी से भी कोई संबंध नहीं है। यूजुअली यही होता है कि ग्रुप स्टडी होती है, एक लड़का होता है एक लड़की होती है। लड़का क्या करता है कि साल भर कह सकते हैं कि आदान प्रदान में ही लगे रहता है, ज्ञान के आदान प्रदान में, और ज्ञान का ज़्यादा आदान प्रदान नहीं हो पाता है, भावनाओं का आदान प्रदान हो जाता है। एंड यूजुअली ऐसा होता है कि अगले साल लड़की का निकल जाता है प्रीलिम्स और लड़का का एक और अटेम्प्ट रुक जाता है। तो ये वाले सेटअप में मत पड़ना। वंस अगेन ये वाला जो कह सकते हैं मॉडल है पूरी तरह से काल्पनिक है, बिल्कुल भी सत्य घटनाओं पर आधारित नहीं है, ठीक। तो ऐसे ही कंडीशन हो सकती है, तो ज़्यादा आदान प्रदान में मत पड़ो, अपनी अपनी नैया पार लगाओ। जब मझधार में तुम खुद की नैया फंसी हो ना, तो पहले अपनी नैया पार लगाओ, उसके बाद किसी और का भला करना, ठीक है। अभी मैं बहुत ग्रुप स्टडी कर सकता हूँ क्योंकि मेरा तो जो होना था वो हो ही गया है, लेकिन तुम्हारा ऐसा है अभी खुद की नौका संभाल ली है तुमको, दूसरे का कल्याण तब करो जब तुम खुद इतने सशक्त हो जाओ, ठीक। चलो, काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा ये सो कॉल्ड आज का सेशन, काफ़ी लाइट बातें हुई हैं। तो कुल मिला के ऐसा है कि ग्रुप स्टडी की ये है माया, इस माया में विलीन हो जाओ या अपने आप को इससे मुक्त कर लो, आपके ऊपर है। जो डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स थे वो मैंने बता लिए। चलो लग जाओ। I hope कि ये वाला वीडियो आप लोग ग्रुप में नहीं देख रहे होगे, ठीक है। अगर ग्रुप में देख रहे होगे तो अब एक दूसरे को देख लो, कौन कौन सा आदमी है, कौन नहीं पढ़ने वाला है, कोई पढ़ने वाला है, कौन सिलेबस अलग वाला है, और बाकी टुरू लब वाला तो सेटअप है ही है। तो अगर ये वाला वीडियो ग्रुप में देख रहे हो तो I am sorry setup बिगाड़ने के लिए, बट that's the reality. चलो ठीक है, all the best, keep working, जय हिंद।